हेलो फ्रेंस आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे अम्रेला कुर्ती की कटिंग और स्टिचिंग पार्ट वन में हम सीखेंगे कटिंग कैसे करते हैं विद अस्तर तो ये हैं हमारे पास अस्तर जो की 3 मेटर होगा और ये हैं हमारे पास main fabric ये भी हमारे पास 3 meter होगा तो और ये हैं हमारे पास 2 relay और गोटे का काम करना है हमने ये हैं हमारे पास गोटा गोटे का काम हम नीचे की side घेर में करेंगे और ये हैं हमारे पास nap तो सबसे पहले nap जाल लेते हैं जो हमें length तयार रखनी है वो रखेंगे 48 तयार और जो body रखेंगे उपर की जैसे ये चोली होती है तो चोली का नाप होगा हमारा 14 and half breast point होगा हमारा 35 तीन इंच पलस करने के बाद 38 हो जाएगा 19 इंच हमारा तयार आएगा 19 तयार आएगा और waist होगी हमारी 33 इंच पलस करने के बाद 33 हो जाएगा 16 and half आएगा हमारा front half इससा जिसको बोलते हैं बाजू की length होगी हमारी 17 front neck है 7 और back neck है हमारा 9 इंच तो यहाँ पे इस तरीके से हम ये design तियार करेंगे यहाँ पे neck line आजाएगी और ये नीचे घेरे का जो border होगा बहुत ही प्यारा सा beautiful सा border होगा यहाँ पे और पूरा का पूरा पीस इस तरीके से हम ready करके आपको दिखाने वाले हैं तो दोस्तों सबसे पहले जो हम cutting करेंगे यहाँ पे यह हमारे पास अस्तर और यह हमारे पास main fabric तो अस्तर में से हम सबसे पहले उपर की body का part cutting करेंगे जिसको चोले बोलते हैं उसके लिए हम इस तरीके से fold करते हुए कपड़े को set कर लेते हैं तो इस तरीके से हमने अस्तर यहाँ पे set कर लेना है और यहाँ पे सबसे पहले हम उपर की side सीधा निसान लगाते हैं और यहाँ से पहला निसान जो लगाएंगे length आर्मोल का लगाएंगे देखे back गला है हमारा यहाँ पे 9 इंच तो हम 76 इंच से ज़्यादा आर्मोल यहाँ पे नहीं रखेंगे और length है हमारी body की 14 and half तो हम 15 and half पे निसान लगाएंगे इन निसानों को आगे तक बढ़ा लेते हैं उपर से है हमारा 19 साइज तो हम साड़े 9 इंच पे लगाएंगे और कमर है हमारी यहाँ पे 16 and half तो सबा 8 इंच आएगे हमारी यहाँ पे कमर वाला point और यहाँ पे आपका अगर यह cross ज़्यादा आ रहा है तो आप यहाँ पे हलकी सी plate डाल ले तो फिर हम यहाँ पे एक इंच बाहर की साइड निसान लगा लेंगे ऐसे और यहाँ पे डाल देंगे एक plate इस तरीके से challenge तक यह हमारी plate आनी चाहिए अब हमें यहाँ पे solder का निसान लगाना है solder रखेंगे यहाँ पे पोने चेंच और front रखेंगे यहाँ पे चेंच क्योंकि front हमारा 6 से कम नहीं होना चाहिए यह आपने ज्यान रखना है और यहाँ पे गोलाई डाल देंगे इस तरीके से तो यह तो हमारी front के निसान लग चुके हैं यहाँ पे हम neckline तियार करेंगे broad length रखेंगे 3 निच और हलक असा 2 point निचे की side down करेंगे तो front वाले निसान पे यह जो निसान लगाए हैं इनी के उपर हम cutting कर लेंगे तो यह हमारा front cutting हो चुका है अस्तर वाला back के लिए भी हम इसी तरीके से कपड़े को set कर लेते हैं तो निचे की side हमने यहाँ पे back side के लिए कपड़ा set कर लिया है उपर बिछा दिया है front अब जो हमारा यहाँ पे यह निसान आता है इस निसान से बाहर की side हम यहाँ पे निसान लगा लेंगे एक इंच तक क्योंकि back का अगला हमारा deep है एक इंच यह पोना इंच से जादा आपने बाहर की side नहीं लेना है और यहाँ पे गोला ही डाल देगी है इसके बाद यहाँ पे भी हम cutting करेंगे back side आधा इंच बढ़ा के cutting करेंगे और बाकी निसानों के उपर इस तरीके से cutting होती जाएगी और यहाँ पे साथ साथ में front के cutting complete करेंगे तो देखिए जैसे हमने यहाँ पे यह front wag cutting किया है इसी तरीके से main fabric का भी front wag हम cutting कर लेते हैं तो यह देखिए दोस्ता हमने यहाँ पे main fabric और अस्तर बराबर cutting कर लिये हैं जैसे हमने अस्तर cutting किये थे वैसे हमने यहाँ पे main fabric cutting कर लिये है अब हमारे पास जो कपड़ा बचता है क्योंकि 3 मीटर कपड़ा था तो हमारे पास तक्रीवन तक्रीवन यह 1,5 मीटर से थोड़ा सा कम एक-2 इंच कपड़ा बच जाता है तो इसको हम इसको बिचाना होता है ट्रेंगल सेव में ऐसे तो जिससे के नीचे का गेर हमारा प्रोपर तरीके से सेट आ जाएगा और यहाँ पे इसको अच्छे से ध्यान से सेट करते वे बिचाए कोई बीच में जोल वगरा ना रहे तो इसको मैं सेट कर लेता हूँ तो यह देखे दोस्तों हमने इस तरीके से ट्रेंगल सेव में पूरा पीस सेट कर लिया है इसके बाद हमें यहाँ पे उपर की साइड जो हमने फ्रेंट कटिंग किया है इसमें से एक अस्तर लेना है फ्रेंट वाला और इसको यहाँ पे इस तरीके से रख लेना है ऐसे यहां पर ऐसे रख लिया है और यहां पर लगा लेंगे एक निसान इस तरीके से और यहां से यह हमें length चेक करनी होती है तो सबसे पहले हमें यहां पर ओपर का भाग कटिंग करना है तो यहां पर जितना भी हमारा यह आता है, जैसे 13 है, तो यह 13 पर यहां पर ऐसे आएगा, और 13 पर हमें इस तरीके से गोलाई में निसान लगाना होता है, तो यह इस निसान को हम यहां पर इस तरीके से मिला लेते हैं, और यहां पर कर लेंगे कटिंग, यह हमारी कटिंग यह अब हमारा यहां पर साइज भी परफेक्ट आना चाहिए जैसे उपर से हमारी 16.5 इंच कमर है तो हम यहां पर चेक कर लेते हैं तो यह बिल्कुल ठीक आएगा और आगे का यहां पर मार्जन भी हमारा रह जाएगा इसके बाद हमें यहां पर लेंटन आपनी है तो लेंटन आ आपनी है जो हमारी लेंट है वो है 48 इंच तो हम नीचे तक जाएंगे यहां पर 48 इंच यहां पर आता है लेकिन हम इसका 3 इंच कम रखेंगे नाप में क्योंकि हमें 4 से 4.5 इंच का लगाना है बोर्डर तो हम 45 लेंगे यहां पर इस तरीके से 45 पर निसान लगाएंगे तो ऐसे हलका हलका यहां पर गैप लेते हुए 30-30 इंच पर निसान लगाते जाएंगे और इन निसानों को भी एक दूसरे से जोड़ लेगे यह हमने पूरा कंप्लीट निसान लगा लिया है जो घेर की बात करें तो घेर यहां पर हमारा यह आ रहा है तकरीबन 31 मतलब यह 62 इंच हमारा एक साइड का घेर आएगा तो बहुत ज़्यादा घेर हो जाता है यह खुले में माना जाता है इन ही निसानों के उपर हम यहां कंप्लीट कंप्लीट कर लिया है अब आपको मैं पता देता हूं यहां पे एक उपर वाले पल्ले हम इस तरीके से अटा दें नीचे वाले पल्लों में कई बार जोड आता है जैसे यहां पर हमारा जोड नहीं आ रहा है तो बिल्कुल ठीक है कोई दिक्कत नहीं है लेकिन पूचे कि यहां पर जोड बिना जोड के हम निकाल पाएंगे तो जो लेंथ हमारी जैसे ज्यादा होती है या कई बार चोटा होता है कबड़े का तो यहां पर जोड लगते हैं तो वह आप लगा ले यह दियान रखना है इसी तरीके से रखके हम अस्तर जो होता है अस्तर भी कटिंग कर लेते हैं उसमें हमें थोड़ा यहां पर इसी लेंथ में अस्तर कटिंग करना है क्योंकि इसमें बोडर लग जाएगा हमारा साड़ से साड़े चार इंच का तो जैसा यह सेव है हमारी सेव सेम इसी तरीके स कर लेंगे तो यह देखे दोस्त हमने यहां पर पूरा पीस यह कंप्लीट कटिंग कर लिया है और यहां पे नीचे की साइड में आपको दिखा दो यह होगा हमारा अस्तर की चोड़ाई थोड़ इसी हमने यहां पर कम रखी है और बाकी हमारा जितना भी खुला यहां पर पीस कर देते हैं और इस तरीके से बिछा लेते हैं तो हमें एक निसान लगाना है यहां पर इस तरीके से यह लगाएंगे हम हम रहला कुर्ती में, तो आपकी ये प्रोब्लम नहीं आएगी, और प्रोपर तरीके से आपकी फिटिंग सही ही आजाएगी, अब हमारी जो सिलाई आएगी यहां से, कुछ इस तरीके से आजाएगी, और इसके बाद हमने बाजू भी कटिंग कर ली है, बाजू का सिंपल टीचिंग की जाती है, तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद,